Hello everyone, welcome to job Sathi. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे LIC Advisor kaise bane और LIC Advisor का काम क्या होता है। तो आपको ये पता है कि LIC जो है वो सबसे लोकप्रिय कंपनी में से एक है, तो इसलिए लोगों का बहुत ही अच्छा भरोसा है इस कंपनी के ऊपर। तो LIC में जो एडवाइज़र का काम होता है तो वो कैसे होता है, क्या काम करना होता है, क्या क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। तो आपको ये बता दें कि दसवीं के बाद भी आप एडवाइज़र बन सकते हो, बारहवीं के बाद भी अगर आप आगे की पढ़ाई नहीं कर सकते तो भी आप एडवाइज़र आप LIC में बन सकते हो। तो अब हम बात करेंगे कि LIC Advisor बनने की प्रक्रिया क्या है और काम क्या होता है। तो आगे जाने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, पॉलिसीज़ बेचनी है, पॉलिसीज़ सेल करनी है, तो उससे रिलेटेड एक एग्ज़ाम आपको देनी पड़ती है। उसके बाद 25 घंटे 25 आवर्स की ट्रेनिंग आपको दी जाती है। सिलेबस होता है तो सिलेबस के ऊपर जो एक एग्ज़ाम होती है वो भी आपको देनी पड़ती है। और उसके बाद जब आप LIC एजेंट की एग्ज़ाम देते हो, उसमें पास हो जाते हो, एडवाइज़र की जो एग्ज़ाम होती है, तो आपको लाइसेंस मिल जाता है। अगर आप फेल हो जाते हो, पास नहीं हो होते हो, तो भी आप नेक्स्ट टाइम LIC की LIC Advisor की एग्ज़ाम वापस दे सकते हो। अब हम बात करेंगे LIC Advisor की जो एग्ज़ाम है उसके बारे में। सिलेबस जो है वो IC 38 में दिया गया है। जो भी एडवाइज़र का सिलेबस होता है डिटेल में बताया है, कंसेप्ट्स बताए हैं, तो उसकी आपको पढ़ाई करनी है, अध्ययन करना होगा। ये जो एग्ज़ाम है आपको ऑनलाइन देनी है, तो सेंटर पे जाके आप ऑनलाइन एग्ज़ाम दे सकते हो। तो एक एक मार्क्स के हंड्रेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे और फोर्टी परसेंट मार्क्स आपको मिलने होंगे तो ही आप पास हो सकते हो। तो अब आप सोचते होंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस आपको इस पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो कुछ सैम्पल क्वेश्चंस के बारे में मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहला प्रश्न आता है कि इंश्योरेंस लोकपाल के पास कैसे शिकायत दर्ज करें, मतलब जो कस्टमर के डाउट्स होते हैं, क्वेरीज होती है, वो लोकपाल से कैसे शिकायत करें। तो चार ऑप्शंस आपको देंगे, तो आपको सही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। उसके बाद कौन से डेथ क्लेम को अर्ली डेथ क्लेम के का व्यवहार मिलना चाहिए, मतलब अगर आप पॉलिसी करते हो उसके बाद पाँच साल के बाद आपका आपकी डेथ हो जाती है किसी व्यक्ति की, तो उसे देना चाहिए या तीन साल के बाद जिसको हो, जिसकी डेथ होती है तो उसको देना चाहिए। तो उसमें फीमेल कैंडिडेट आती है, मेल कैंडिडेट भी होता है, तो किसे अर्ली डेथ क्लेम देना है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। मतलब अप्लाई करते वक्त आपको इंश्योरेंस संबंधित, LIC संबंधित सभी जानकारी हासिल कर लेनी चाहिए, उसके बाद ही आप अप्लाई करें। तो अगर ये जो एग्ज़ाम है वो आप पास कर लेते हैं तो आप LIC Advisor का काम कर सकते हो। अगर आप पहली बार में परीक्षा पास नहीं कर लेते तो आप पुनः परीक्षा भी दे सकते हो। ये जो एग्ज़ाम होती है काफ़ी व्यापक होती है, आसान नहीं है, थोड़ी सी मुश्किल होती है। हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं, मतलब एक एक मार्क का क्वेश्चन, हंड्रेड क्वेश्चंस आपको आएंगे हंड्रेड मार्क्स के लिए। अ, लेकिन निगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन फिर भी व्यापक है। बहुत ही सावधानी पूर्वक आपको ऑप्शंस जो रहेंगे उसके आंसर्स आपको लिखने हैं। अब हम बात करेंगे जो LIC की ये जो एग्ज़ाम है तो वो क्यों देना ज़रूरी है। तो सबसे पहले I R D I conduct करती है एग्ज़ाम, तो आपको देना ही है। उसके बाद आप इंश्योरेंस में जॉब करेंगे, मतलब LIC में आपको एडवाइज़र की जॉब करनी है तो LIC संबंधित आपके पास नॉलेज है या नहीं वो देखने के लिए I R D I conduct करती है एग्ज़ाम, वो देना ज़रूरी ही है। साथ ही साथ ये भी पता चलेगा कि आपको जिसमें करियर करना है उससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन, सभी जानकारी आपके पास है या नहीं, तो इन सभी बातों की जानकारी मिल सकती है, इसलिए ये जो एग्ज़ाम है वो देना ज़रूरी है। तो एग्ज़ाम पास कर लेने के बाद ही आपको लाइसेंस मिलता है और लाइसेंस मिलने के बाद ही आप LIC Advisor का काम कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे मिंट प्रो एग्ज़ाम की। क्या है ये मिंट प्रो एग्ज़ाम? तो ये एक प्लेटफॉर्म है जो पॉइंट ऑफ पर्सन्स बनने की अनुमति देती है। अब हम बात करेंगे पॉइंट ऑफ पर्सन्स जो है वो क्या है। तो अगर आप पॉइंट ऑफ पर्सन्स बन जाते हो तो आप इंश्योरेंस बेचने की अनुमति आपको मिल जाती है। अब डिटेल में बात करते हैं कि पॉइंट ऑफ पर्सन्स क्या है। तो पॉइंट ऑफ सेल्स पर्सन जो है वो एक प्लेटफॉर्म है जो IRDAI की तरह ही एक एजेंसी है, जिसमें सबसे पहले क्या होता है कि एक एग्ज़ाम होती है, उसके बाद फिफ्टीन आवर्स की ट्रेनिंग दी जाती है। तो वीडियो मॉड्यूल्स जो है उस माध्यम से आपको ट्रेनिंग दी जाती है। अगर आप सबसे पहले जो एग्ज़ाम होती है उसमें पास हो जाते हैं तो ही आपको पंद्रह घंटे की ट्रेनिंग आपको दी जाती है। तो ये वीडियो मॉड्यूल्स की माध्यम से होती है ये ट्रेनिंग, बहुत ही छोटा सिलेबस होता है, तो वो ट्रेनिंग दी जाती है। उसके बाद वापस एक एग्ज़ाम होती है, तो वो भी एग्ज़ाम आपको देना ज़रूरी है और उसके बाद ही आपको लाइसेंस मिलता है और आप पॉलिसीज़ बेच सकते हैं। तो जैसे ही मैंने कहा कि ये मिंट प्रो एग्ज़ाम आपको देनी है, तो इस एग्ज़ाम में जो पंद्रह घंटे की ट्रेनिंग होती है उसके बाद भी एक एग्ज़ाम होती है, तो वो ऑनलाइन एग्ज़ाम आप दे सकते हो। तो ऑनलाइन एग्ज़ाम से क्या होता है, आपको एडवाइज़र के जो काम होते हैं, मतलब क्या काम करना होता है, उसके साथ ही साथ जो सुविधाएं भी मिलती है, बहुत सारे अलाउंस आपको मिलते हैं LIC में, तो किस तरह के अलाउंस मिलते हैं उस उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल सकती है। तो आप ऑनलाइन एग्ज़ाम भी दे सकते हो। अब हम बात करेंगे कि एडवाइज़र का का, काम क्या होता है, मतलब कैसे बनना है, आपको एग्ज़ाम देनी है, ट्रेनिंग होती है। सबसे पहले ये है कि आपके पास डिग्री होना ज़रूरी है।
ग्रेजुएट की लेकिन दसवीं के बाद भी आप सोच रहे हो, पार्ट टाइम फुल टाइम सोच रहे हो तो भी आप कर सकते हैं एलआईसी में। तो उसके साथ ही आप में जो एबिलिटी होती है कस्टमर से रिलेशन मेंटेन रखना, तो कन्विंसिंग और निगोशिएशन एबिलिटी जो है वो अच्छी होना ज़रूरी है। अब हम बात करेंगे कि मिंट प्रो एग्ज़ाम जो है वो बेहतर क्यों है। मतलब अ, सबसे पहले मैंने आई सी थर्टी एट के बारे में भी जिक्र किया था, तो आई सी थर्टी एट एग्ज़ाम से मिंट प्रो एग्ज़ाम जो है वो थोड़ी आसान होती है और सिलेबस भी उसका छोटा होता है। अ, उसके बाद मैंने ये कहा था कि आई सी थर्टी एट एग्ज़ाम आपको देनी है तो वो ऑनलाइन सेंटर में जा जाके आपको देनी पड़ती है। तो ये एग्ज़ाम जो है मिंट प्रो एग्ज़ाम वो ऑनलाइन दे सकते हो। मतलब अगर आपके पास मोबाइल भी है तो भी आप वो एग्ज़ाम दे सकते हो, किसी ऑनलाइन सेंटर पे जा जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। और सिलेबस भी छोटा है और आप आसानी से समझ सकते हैं सिलेबस को, तो इसलिए ये ज़्यादा बेहतर है। इसमें salary अनलिमिटेड है, मतलब कुछ लिमिट ही नहीं है। आप 12 लाख पर ईयर कमा सकते हो, कभी-कभी 18 लाख तक भी आप एक साल में कमा सकते हो। तो जैसे कि इसमें फ़िक्स्ड टाइमिंग की भी ज़रूरत नहीं है, आप कभी भी ये काम कर सकते हो। पढ़ाई करते हुए भी आप LIC Advisor का काम कर सकते हो। अब हम बात करेंगे कि एडवाइज़र अगर आपको बनना है तो किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना ज़रूरी है, उसके बाद टेंथ सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। अगर आपका मान्यता प्राप्त बोर्ड से ट्वेल्थ पास आप हो तो बारहवीं पास सर्टिफिकेट भी होना ज़रूरी है। तो उसके बाद आधार कार्ड, पैन कार्ड की कॉपी रखना ज़रूरी है। अब हम बात करेंगे कि एडवाइज़र का काम क्या होता है। तो सबसे पहले कि कस्टमर से अच्छे रिलेशन रखना, जो भी रिलेशन है वो विकसित करने का काम जो है वो एडवाइज़र का होता है। व्यवहार कुशल बनने की ज़रूरत है एडवाइज़र को। उसके बाद जो भी कस्टमर की इंफॉर्मेशन होती है या कंपनी के प्रोडक्ट की जो इंफॉर्मेशन होती है, डेली अपडेट होती है, वो आपको अपडेट करने की ज़रूरत होती है। उसके बाद जो इंश्योरेंस कंपनी के जो सेमिनार होते हैं, वर्कशॉप्स होते हैं, उसमें आपको हिस्सा लेना है, पार्टिसिपेट करना है। जो भी आपके कंपनी के, इंश्योरेंस कंपनी के जो भी प्रोडक्ट है, सोशल मीडिया के ज़रिए आपको शेयर करना है। आपके जो कस्टमर्स होते हैं तो कस्टमर से सही वादे करें, मतलब कौन से भी भ्रम में ना रखें। जो भी आपके कंपनी के रूल्स रेगुलेशंस है वही आपको कस्टमर को बताने हैं। जो एलआईसी एजेंट का व्यक्तित्व होता है, मतलब पर्सनैलिटी होती है, स्वभाव होता है, वो हमेशा आकर्षित होना चाहिए, क्योंकि उसे अलग-अलग प्रकार के लोगों से मिलना होता है। मतलब रिलेशन मेंटेन रखने के लिए आपकी जो पर्सनैलिटी है, स्वभाव है, वो आकर्षित होना ज़रूरी है। उसके बाद LIC Advisor को क्या करना है, तो अच्छे से कस्टमर से बात करना है, ताकि मतलब अगर आपकी जो कन्विंसिंग एबिलिटी, निगोशिएशन एबिलिटी अच्छी है तो ही आप जो कस्टमर्स बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो सेल कर सकते हैं। अगर आप कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर इस वीडियो रिलेटेड कुछ डाउट्स है, कुछ क्वेरीज है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। Thank you so much and take care.